भाजपा सरकार के खिलाफ फैसला सुनाने वाले दो जजेस का अचानक ट्रांसफर हो जाता है। हरियाणा हिंसा पर इन दो जजेस ने अपने फैसले में सरकार के लिए ऐसे कुछ शब्दों का इस्तेमाल किया, कड़े शब्दों का इस्तेमाल किया था, जिसके चलते उन्हें हरियाणा हिंसा मामले से हटाया जाता है। जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट सीजीआई चंद्रचूड़ साहब खुद मोदी सरकार को, बीजेपी सरकार को चेतावनी देते हैं कि अगर ये सब यूं ही चलता रहा तो हम एक्शन लेंगे।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बर के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से, इन बलात्कारों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बर के बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये सुना आपने बत्तीस सेकंड का इसलिए रखा हूँ ताकि आप लोग ख़ुद आँखों से देखो, कानों से सुनो, उसके बाद अमल करो क्या कुछ चल रहा है। ये हरियाणा हाई कोर्ट का था, जिस तरीके से जो हरियाणा के अंदर जो दंगे हुए थे, जिस तरीके से जो गरीब गुरबा कमज़ोर के ऊपर बुलडोज़र चलाए गए थे, जिस तरीके से धंधली मचाई गई थी, तहलका मचाया गया था, बदमाशी का एक नंगा नाच नाचा गया था, उसके ऊपर हाई कोर्ट ने गवर्नमेंट को कुछ ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल करे, ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करे जो इनको बड़ी तकलीफ़ हुई। जैसे ही इनको तकलीफ़ हुई, इन्होंने इन दोनों जजों को, एक लेडीज़ और एक जेंट्स थे, उनको हाई कोर्ट से ही निकाल दिया, जज की उससे निकाल दिया, जज की कुर्सी से बर्खास्त कर दिया। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो सीजीआई चंद्रचूड़ को मालूम हुआ, ये मालूम होते ही उन्होंने सीधा गवर्नमेंट, बीजेपी गवर्नमेंट को चेतावनी दे, दे डाली और साफ अल्फाजों में कह दिया कि ऐसे ही गुंडा राज अगर से देश में चलता रहा तो तुम्हारे ऊपर कार्रवाई की जाएगी। अभी तक तुमको ज़बानी तौर पर समझाया भी जा रहा है, दिखाया भी जा रहा है, बोला भी जा रहा है, लेकिन इससे तुमको फ़र्क नहीं पड़ रहा। और मैं खामोश बैठने वालों में से नहीं हूँ, मैं फ़ौरन तुम्हारे ऊपर एक्शन लूँगा, फ़ौरन फ़ौरन कार्रवाई करूँगा। ये कहा उन्होंने बीजेपी सरकार को, सेंटर को, बीजेपी गवर्नमेंट को। ये कहते ही मोटा भाई, छोटा भाई, फेंकू भाई, इसको बड़ी तकलीफ़ महसूस हुई। और बड़े चेतावनी में आ गए, नहीं तो इनका निशाना कोई और भी था। कुछ और भी थे स्टेट जो अब अल्हम्दुलिल्लाह जो इतनी सख्ती से जो बरहमी का इजहार किया, जो नाराज़गी का इजहार किया, जो इन्होंने जिस तरीके से इनकी गंदगी को जो उजागर भी किया और इनके पर्दे फाश किया और साफ अल्फाजों में कह दिए, साफ साफ कह दिए हुए। क्योंकि <clears throat> क्योंकि मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, इस वक्त सीजीआई चंद्रचूड़ बहुत नाराज़ है गवर्नमेंट से, पहली बात। अगरचे वो धोखा नहीं भी देते उनको, तो भी वो इतने ईमानदार, इतने दिलेर, इतने बहादुर हैं कि वो कहीं पे भी ज़्यादती हो वो बर्दाश्त नहीं कर रहे, कहीं पे भी बर्दाश्त नहीं कर रहे, कहीं पे भी ज़्यादती हो। तो ये रहा, ये दो जो हाई कोर्ट के जो जजेस थे, उन्होंने सिर्फ ये कहा था जो कर रही है, जो करा रही है, इसमें गवर्नमेंट जिम्मेदार है। ये कहने, ये कहते ही उनके ऊपर ऐसी कार्रवाई की गई, उनको हाई कोर्ट से ही बर्खास्त कर दिया गया, अपने जज की कुर्सी ही उनकी खींच ली गई। ये उनको बहुत महंगा पड़ा क्योंकि उन्होंने सच्चाई बता दी थी, हकीकत दिखा दी थी और इनका चेहरा बेनकाब कर दिया था। जैसे ही सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो सीजीआई चंद्रचूड़ को इस चीज़ का पता चला, उन्होंने गवर्नमेंट को आड़े हाथ लेते हुए जो अपना रुख है वो बता दिया, वो अपना बयान इस तरीके से दिया है जो मैं उसका खुलासा तो करूँगा लेकिन बता नहीं सकता वो अल्फाजों को। इतनी सख्ती और इतनी बरहमी का इजहार किया है चीफ जस्टिस ने, जो कि हमारे देश के लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि किसी की भी सरकार हो, कोई भी सरकार हो, अब गलत नहीं कर सकती। अगरचे ऐसे ही जस्टिस रहे, ऐसे ही इंसाफ होता रहा अदालतों में, किसी की हिम्मत नहीं होगी गलत करने के लिए, किसी को नाजायज़ तकलीफ देने के लिए, झूठे केसेस डालकर किसी को फंसा कर गलत करने के लिए अब किसी की हिम्मत नहीं होगी, क्योंकि हर एक के साथ इंसाफ होने जा रहा है, बल्कि हो ही रहा है, बल्कि इंसाफ हर एक के साथ हो रहा है, जो कि इनको पसंद नहीं आती ये चीज़। लेकिन सीजीआई चंद्रचूड़ साहब का तो आप लोगों को अच्छी तरह पता है, इनको इनके औकात तो शुरू से दिखाते हुए आ रहे हैं, इन्हों कोई लाइन में नहीं लाते, इनको जो है डंके की चोट पे जिस तरह बयान करते हैं, जो काबिल तारीफ़, काबिल लश्क, काबिल फ़ख्र, काबिल इज़्ज़त है। माशाअल्लाह ये बहुत अच्छी बात है। और खरे अल्फाजों में उन्होंने जो चेतावनी दी, चेतावनी में ये भी कह दिया है कि अब गौर अब अगर दूसरी मर्तबा ऐसी कोई चीज़ देखने को मिली, तुमको बोला नहीं जाएगा, बल्कि तुम्हारे ऊपर एक्शन लिया जाएगा। कोई ये मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, एक सरकार जिसकी देश में है उसको ऐसी बात कहना और ऐसी बात सुनने की नौबत आना एक हमारे लिए बाज़ शर्म की बात है, बाज़ शर्म की बात है। ये कितनी बड़ी बात कर दी है उन्होंने, और कितनी गहराई से अगर से सोचे तो डूब मरने वाली बात है इनके लिए, इनके लिए एक इबरत पैदा करने वाली बात है। लेकिन वैसा ये हरगिज़ नहीं करेंगे। अगरचे इनके पास ये चीज़ रहती तो ये हरकत होती नहीं, इन ये ज़्यादती होती नहीं जो करते हुए आए अभी तक। और जिस तरीके से जो हरियाणा की जो दुर्गत बनाने की कोशिश की थी, अब उसके ऊपर कोई बचने वाले नहीं है। सब के ऊपर एक्शन लिया जाएगा, ये साफ अल्फाजों में कह दिया है सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो ने। और जिस तरीके से हाई कोर्ट के जो हाई कोर्ट का जो फैसला आया था, उस अधूरी फाइल को कंप्लीट किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट में। तो अब इन्हों बचने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि एक ऐसे आदमी के हाथ में फैल जा रही है जो इनकी सुनते ही जो है सो ख्वाबों में भी आने लगती है। उन ख्वाबों में भी तसव्वुर भी नहीं कर सकते उनके नाम से, उतने ख़तरनाक है और उतने ईमानदार है वो। ना उनको ख़रीदे, ना ख़रीद सके, ना डरा सके। वो एक दिलेर इंसान, बहादुर इंसान, ईमानदार इंसान है। बहरकैफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए और अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।